आज हम आपकी सेहत को देखते हुए लहसुन के चटपटे अचार की रेसिपी लेके आए हैं, जो कुछ ही मिनटों में और कुछ ही इंग्रेडिएंट से तैयार हो जाता है और ये आपके खाने को डाइजेस्ट करने में काफ़ी हेल्प करता है। Lahsun Ka Achar हमें सर्दी में काफ़ी गर्माहट देता है और ठंड से बचा के रखता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम Lahsun Ka Achar बनाना। Lahsun Ka Achar बनाने के लिए हमने लहसुन ले ली है। हमने 600 ग्राम लहसुन ली है। जो हमारी बड़ी कलियाँ है उसे हम बीच से काट लेंगे, देखकर जो हमारी बड़ी कलियाँ है, जिससे क्या होगा, हम Lahsun Ka Achar जब बनाएंगे हमारे मसाले इसके भीतर तक अच्छी तरह चले जाएंगे और हमें खाने में भी काफ़ी आसानी होगी इन्हें। जो बड़ी कलियाँ होती है लहसुन के अचार बनाने में काफ़ी टेस्टी होती है, इनमें थोड़ा कसीलापन कम होता है। जो छोटी साइज़ की होती है उन्हें छीलने में भी काफ़ी दिक्कत आती है और ये बड़ी कलियाँ हैं जो खाने में भी काफ़ी टेस्टी होती है। इस तरह से बीच से हम सभी कलियों को काट लेंगे। अब हम क्या करेंगे, हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई की गर्म होते ही इसमें हम 5 चम्मच के सौंफ के डाल देंगे और इसके साथ ही इसमें हम 1 चम्मच मेथी दाना और 2 पिंच इसमें हम हींग डाल देंगे। इसके साथ ही इसमें हम 5 चम्मच काली राई के डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से हम रोस्ट करेंगे। इसे हमें ज़्यादा भूनना बिल्कुल भी नहीं है, बस इसके अंदर जो नमी है उस नमी को हम दूर कर देंगे। हमें इसे तिड़कने से पहले निकाल देना है, हमें इसे बिल्कुल तिड़काना नहीं है। इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ध्यान रखिए हमारा फ्लेम लो ही हो, हाई फ्लेम में जल जाएगा। इस तरह कंटिन्यू चलाते हुए हम इसे रोस्ट करेंगे। हमारे रोस्ट हो गया है और ठंडा होने के बाद इसे हम एक जार में निकाल देंगे और इसका हमें दरदरा पाउडर बनाना है, बिल्कुल महीन पाउडर नहीं बनाना। हमने इसका दरदरा पाउडर बना दिया है। देखिए कितना दरदरा पीसा है हमने। दरदरा पीसने से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब हम अचार पर तड़का लगा देते हैं। हमने गैस पर कढ़ाई रख दी है और इसके साथ ही इसमें हम तेल डाल देंगे। हमने एक बड़ा प्याला तेल का लिया है इसमें डालने के लिए। सरसों का तेल लिया है हमने। सरसों के तेल से ही इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और इसे हमें काफ़ी ज़्यादा गर्म करना है जब तक हमारा तेल धुआंधार गर्म ना हो जाए। इसमें धुआं निकलने लगा है और इसमें हमने 3 चम्मच कलौंजी की डाल दी है। हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है और थोड़ा थोड़ा कर कर हम इसमें लहसुन की कलियां डाल देंगे अपनी। इस तरह से हमें हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं करना, लो फ्लेम में ही इसे हम फ्राई करेंगे।
सभी कलियों को हमने इसमें डाल दिया है। अब इन कलियों को हम फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से। धीमी आंच में ही इसे फ्राई करेंगे हम, हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर इसे हाई फ्लेम में करेंगे तो जलने लगेगी हमारी। हमें अच्छी तरह से इसे फ्राई करना है। धीरे धीरे फ्राई हो रहा है। इस तरह कंटिन्यू चलाते हुए फ्राई करेंगे हम। धीमी आंच से पकने में ये काफ़ी टेस्टी होती है। अगर इसे हाई फ्लेम में पका देंगे हम तो ये जलने लगेगी और टेस्ट में बिल्कुल भी अच्छी नहीं होगी। देखिए काफ़ी ज़्यादा फ्राई हो गई है हमारी लहसुन। बस इसे हमें थोड़ा सा और फ्राई करना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं करना। देखिए पक गई है हमारी लहसुन अच्छी तरह से पक गई है। अब इसे यहाँ पे हम स्टॉप कर देंगे। अब इसमें हमने अपने दरदरे जो मसाले पीसे थे हमने इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम 2 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे इसका कलर काफ़ी अच्छा आएगा। और 1 चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे और इसके साथ ही इसमें अब हम नमक डाल देंगे। 2 चम्मच इसमें हमने नमक डाला है और इसे अच्छी तरह से हम मिला देंगे। हमने अभी गैस का फ्लेम बंद नहीं करा है, अभी हमारा ये चल रहा है। बस इसे अच्छी तरह से हमारे इसमें मसाले मिल जाएंगे। हम गैस को बंद कर देंगे। इसे इसी तरह अच्छी तरह से हम इसे मिला देंगे। इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है और जो हल्दी है हम इसे गर्म तेल के ऊपर ही डालेंगे, डायरेक्ट हम लहसुन के ऊपर नहीं डालेंगे। तेल के ऊपर डालने से इसका कलर काफ़ी अच्छा आता है, देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। इसे नहीं कंटिन्यू चलाते रहेंगे और हमने गैस को बंद कर दिया है। इसे हम थोड़ा ठंडा कर देंगे। इसे इस तरह हम ठंडा कर देंगे। ठंडा होने के बाद इसमें हम 2 चम्मच सिरका मिला देंगे। अगर आपके पास सिरका नहीं है कोई बात नहीं, आप 2-3 चम्मच इसमें नींबू का रस भी मिला सकते हैं। उससे इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है और हमारा lahsun ka achar काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलता है, जल्दी से ख़राब भी नहीं होता। इस तरह इसे भी अच्छी तरह से हम मिला देंगे। हमने इसे हल्का ठंडा ही करा है तभी मिलाना है, गरम गरम में बिल्कुल नहीं मिलाना। हमारा lahsun ka achar बन गया है। और जब हमारा lahsun ka achar बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब इसे हम कंटेनर में रखेंगे, गरम में बिल्कुल भी नहीं रखना है इसे हमें। इस तरह से हमारा lahsun ka achar तैयार हो गया है।
और देखिए हमारा lahsun ka achar कितनी अच्छी तरह से बना है और कितना सॉफ्ट बना है, जिससे हमें खाने में काफ़ी आसानी होगी। बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, बिल्कुल सॉफ्ट है और ये काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलेगा और इसे आपको धूप में रखने की ज़रूरत भी नहीं है। हमारा lahsun ka achar अच्छी तरह से बन गया है और इसे हम कंटेनर में रख देंगे। हमारा lahsun ka achar ठंडा हो गया है बिल्कुल। ठंडा होने के बाद इसे कंटेनर में रख रहे हैं। आप इसे चावल, चपाती, रोटी, पूरी किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये सभी के साथ काफ़ी अच्छा लगता है। चाहे तो आप पराठों के साथ खाइए। सर्दी में तो वैसे ही lahsun ka achar काफ़ी अच्छा लगता है। ये काफ़ी गर्म होता है खाने में। अगर आपको हमारे लहसुन के अचार की वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना हमारे लहसुन के अचार की रेसिपी कैसी लगी। अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि हम जब भी नई वीडियो डालें तो आपके पास तुरंत हमारी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आगे हम आपके लिए ऐसी नई और मज़ेदार वीडियो लाते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।